नमस्कार दोस्तों मैं मेन आक्षी अपनी आज की वीडियो में लेके हैं ये जैकेट ओपन जैकेट पर बेबी गर्ल्स और ये जो जैकेट है ये दो से चार साल के बच्चे के लिए है ये जो जैकेट है इसे हमने आगे से कुला रखा है 3 हिस्सों में इसको बनाया है एक इसका बैक पार्ट और दो इसके फ्रंट पार्ट में हमने नॉर्मली हम जो है दर्शिय 12 फंदों की पट्टि रखते हैं लेकिन इसमें हमने पट्टी जो है यह फ्रेंट ओपन और इसके लिए वूल जो है तो 110 ग्राम की वूल ली है और जो वूल है हमारी वह नॉमल से थोड़ी सी मोटी है है तो यह डबल प्लाई है लेकिन जो नॉमल होती है उससे थोड़ी सी मोटी है और इसे हमने बुणा है यह 4 mm नीडल से इंडियन आर्ट नमबर यह 4 mm नीडल है इस पर हमने बुना है तो अभी जो है हम अपनी यह जैकेट है बनाना शुरू करते हैं यह जो हमारी जैकेट है जैकेट का बैक साइड जो है पिछला हिस्सा है यह मैंने जहां तक हमारी आम होल की लेंथ है जहां से हमने अपने कंधे की शेप देनी है बहां तक मैंने यह बना रखा है इससे मैंने शुरू किया था 64 स्टीचेश के साथ 64 फंदों के साथ और इसकी मैंने यह 36 गाटर स्टीच रोज बुनी है गाटर स्टीच रोज 36 है तो टोटल मैंने 72 रोज 36 सीधी तरफ से और 36 सी उल्टी तरफ से और यह जो गाटर स्टीच रोज है यह मैंने उल्टी उल्टी स्लाई बुनते हुए बुनी है आप चाहो तो सीधी स्लाई से भी बुन सकते हो तो 64 फंदों के साथ 64 स्टीच के साथ 36 गाटर स्टीच रोज बुनने के बाद अब हम यहां पर अपने कंधे की शेप देनी शुरू करेंगे तो इसके लिए सबसे पहले यहां पर मैं चार फंदे जो हैं चार फंदों के बाद एक अपना यहां पर स्टीच मार्कर लगाऊंगे दोनों तरफ चार फंदों के बाद इस तरफ और चार फंदों के बाद ही इस तरफ यह मेरे पास मार्कर है स्टीच मार्कर आप चाहो तो य 1,2,3,4,4 वंडों साथ के यह जो 14 फंडों यहां पर मैं पुले में प्रेंटिज मार कर लगाऊंगी सरह अजुआ धर यहां पर बहुद है। चार चार फंदे दोनों तरफ हमने जो है स्टिच मार्कर यहां पर यूज करना है चौथे फंदे अब यहां से हम अपनी कंधे की शेप देने के लिए यहां से बुनाई शुरी करेंगे अब जब हमने नीचे से इसको बुना था जहां से मैंने इसको बुनना शुरू किया था तो हर स्लाई पे एक फंदा बिना बुने उतारा था ताकि हमारे पास यह चेड़ नाई जिससे की हमारी सीलाई इजी रहे लेकिन जब हमने कंधे की शेप देनी है तब हम सारे फंदे बोनेंगे चाहे वो पिहला हो, चाहे सीधी तरफ से पहला हो और इसको उल्टा बोनेंगे अगर आप सीधा बुनते हुए जितने हिस्षे किसी लाई करनी है उनको ऐना भूने मैं अटार था लेकिन यहां से मैं इनको भूनना शुरू करने तो यहां पर पहले मैं 4 फंदे भूने गी एक दो तीन और ये चार ये होगे हमारे पास चार फंदे और इसको मैं ये जो मेरा स्टिच मार्कर है इसको मैं उल्टी तरफ कर दूंगी इसे बुनते हुए अब यहां पर चार फंदे बुनने के बाद ये जो दो फंदे हैं कठे बुनेंगे यहां से हमने अपने आम होल की जो कंधे की शेव देने के लिए फंदे घटाने शुरू करने हैं चार फंदे बुने चार फंदे बुनने के बाद दो फंदे इकठे बुने बाकी की पूरी स्लाइब उसी तरह से जिस तरह से आप बुन रहे हो और इसको हमने चार फंदे ये औ उल्टे बुन रहे हो तो उल्टे बुनो और यह छे फंदो तक को के अ कि सारे फंद applies और यह पास छे फंद लास्टके बचे हैं इसमें से पहले पता चले कि हमने यहां पे इस फंदे को माग किया है बाकी के यह फंदे जो है अब आगे हम उल्टी तरफ से जब हमने उल्टी तरफ से फंदे घटाने के बाद यहां पे इस तरफ हमने यहां फंदे घटाए हैं फंदे घटाने के बाद जब हमने इसको उल्टी तरफ से बु पोर्षिन है हमारा बाहर की तरफ आएगा पहला फंदा उसे भी हमने बुलना है इसके बाद हमने यहाँ पर दो फंदे और बुलने है यह होगे औरлек ago हमारे पास तीन फंदे तीन फंदे बुलने के बाद यह लिए फंदा है उसको हमने सीधा बुनना है यहां यह मैं मारकर उतार दूँगी और जब हमने इसको सीधा बुनना है तो इसे एक स्टेप नीचे से बुनेंगे नॉमली हम यहां से बुनते हैं लेकिन इसे हमने एक स्टेप नीचे से बुनना है और जब तक हमने अपने कंधे की पूरी लंबाई बुननी है इस फंदे को एक स्टप नीचे से ही बुनना है तीन फंदे उल्टे बुनने के बाद चौथा फंदा उल्टी तरफ से सीधा बुना जाएगा और उस फंदे को हमने एक स्टप नीचे से बुनना है उनको अपनी तरफ करके बा आप एम आर्मोस्ट गो है एक वाले चार फंडों से आपला के फंड़े पहले फंदे को हमने सीधा बुनना है एक स्टप नीचे से मतलब कि दोनों तरफी तीन तीन फंदे साइडों पे छोड़के उसके साथ का जो फंदा होगा हमने उसको एक स्टप नीचे से सीधा बुनना है इस तरह से और यह एंड तक इसी तरह से बुना जाएगा बाकी के तीनों फंदे हमने उन्टे बुनने है अब आगे हम अपनी सीधी तरफ से सीधी तरफ से फिर वैसे ही पहला फंदा बुनेंगे उसके बाद दो तीन और यह चार पंदे बुनने के बाद दो फंदे इकठे बुनेंगे मतलब कि यह हमारी जो है कंधे की शेफ देने के लिए हम यह फंदे घटा रहे हैं चार फंदे बुनकर तीन और चार फंदे बुनने के बाद दो फंदे इकठे बुनेंगे इसी तरह से end में चार फंदे छोड़के हमने ये चार फंदे बुनने उससे पहले दो फंदे इकठे बुनेंगे तो ये बीच वाले फंदे हम उल्टे बुनेंगे लास्ट के 6 फंदों तक यहां आगे हम बिल्कुल लेंट पे यहां रहें के 6 फंदे 4 फंदों से पहले 2 फंदे ही कटे बुने जाएंगे 4 फंदे सिंप्लि उल्टे बुनेंगे 3 और ये 4 उल्टी तरफ से हमने पहले 3 फंदे ऐसे ही बुनेंगे उल्टे 1 2 और ये 3 अब यहां पे हमें पता चल रहा कि ये वाला फंदा हमने सीधा बुनना है इसको हमने सीधा बुनना है एक स्टप नीचे से हर बार जब भी हमने उल्टी तरफ से बुनना है तो ये सीधा फंदा एक स्टप नीचे से बुनना है दोनो तरफ एंड पर भी ये जो सीधा फंदा है यहां से हमने पता चल रहा कि ये सीधा फंदा है इसे हमने एक स्टप नीचे से सीधा बुनना है 3 फंदे उल्टे बुने जाएंगे तो इस तरह से हमने दोनों तरफ ये जो बैक साइट का हमारा जो हिस्सा है इसके दोनों तरफ नौ फंदे इस तरफ घटाएंगे नौ फंदे इस तरफ घटाएंगे दो फंदे में घटा चुकी हूँ इस तरफ दोई फंदे इस तरफ घटा चुकी हूं तो साथ-साथ फंदे में और घटाओंगी और अगर हम उल्टी तरफ की बात करेंगे तो उल्टी तरफ दोनों ही तरफ इस तरफ भी और इस तरफ भी हमारा जो यह सीधा फंदा है इससे हमने बिल्कुल एंड तक फंदे जब हमारे पूरी तरफ घट जाएंगे उसके बाद भी जो हमने कंधे की लंबाई पूरी करनी है तो यह जो फंदा है सीधा फंदा उल्टी तरफ से सीधा बुना जाएगा और एक स्टेप नीचे से बुना जाएगा तो अभी मैं जो है साथ फंदे और घटा के अपने जो फंदे प्रटने है इसमें तो उनको मैं पूरा करओंगे अभी हमने हमारा जो यह वे पारट है पिशला हिस्सा है इसमें नौन नाव फंदे दोनों तरफ 9 फंदे ये जो है uh great की तरफ और 9 फंदे-left की तरफ दूनों तरफ हमने 9D जो है वो घटा लिये हैघ है और अगर हम इसकी बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में हम एक फंदा जो सीधा बुन रहें उसे हमने एक स्टप नीचे से बुना है अब 36 रोज थी हमारी जब हमने यहां से फंदे घट आने शुरू किये थे नौ फंदे घट आये हमने तो हमारे पास नौ गाटा स्टिच रोज और हो गई 36 और 9 हमारे पास यह टोटल जो हो गई 45 गाटा स्टिच रोज अब हमने यहां से कोई फंदा नहीं घटाना लेकिन 10 गाटा स्टिच रोज हमने और बुननी है हमारी जो बैक साइड है हमारा जो यह हम बुन रहे हैं जैकट का बैक साइड इसके लिए हमें टोटल 55 गाटा स्टिच रोज चाहिए उसके हमारी 45 गाटा स्टीच रोज हो चुकी है 10 गाटा स्टीच रोज और बुनेंगे जिसके लिए हमें 20 लाई बुननी है 10 सीधी तरफ से 10 उल्टी तरफ से सीधी तरफ अब हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे इसे हमने बिल्कुल प्लेन बुनना है सारी फंदे बुनने हैं बीना कोई फंदा चोड़े और जो हमारा उल्टी तरफ है उल्टी तरफ हमारा ये फंदा हम बुनने है एक स्टेप नीचे से सीधा इसे हमने end तक बिल्कुल last तक जहां तक हमने अपनी length complete करनी है वहां तक हम इसको सीधा ही बुनेंगे और एक स्टेप नीचे से बुनेंगे तो अभी मैं यहां से दस गाटस टीच रोज और बुनूंगी ताकि मेरी जो बैक साइड है इसकी जैकट की बैक साइड है उसकी लेंद कम्प्लीट हो जाए अभी दस गाटस टीच रोज बुनने के बाद हमारे जो जैकट की बैक साइड है इसकी लेंद हमने कम्प्लीट कर ली है यह जो है इसकी टोटल लेंद है यह हम मेजरिंग टेप चे नहीं मेजर करेंगे यह हमने गाटस टीच रोज काउंट करके मेजर किया है इसको तो यह टो बुनी है और हमारा जो back side है उसकी लिए complete हो गई अब हमने हमारा जो है front side बनानी है इसकी वो दो हिस्सों में बनेगी एक हिस्सा मैंने ये बना रखा है इसमें हम आगे की जो पट्टी वाला हिस्सा होता है उस तरफ ये केबल का पैटर्न बनाएंगे और जो back side थी उसमें थे हमारे पास 64 stitches 64 फंदे तो जो हमारा front part होगा उसके रखेंगे हम 36 फंदे 36 stitches उसी में हमारे पट्टी के फंदे होंगे और उसी में होंगे हमारे जो front part है हमारा उसके फंदे तो अभी हम जो है अपना front part शुरू करते हैं 36 फंदे हम डालेंगे फंदे हमने simple ही डाल लखे हैं इस तरह के हमने पिछले हिस्से में डाले थे उसी तरह के simple से फंदे हैं जो हम हम इसमें डाल रहे हैं टोटल 36 फंदे जिसमें हमारे जो है पट्टी के फंदे भी हैं कि साथ में ही और दोनों front part जो है उनके हमने 36-36 फंदे 36 फंदे जो है हम वह डालेंगे तो 36 फंदे एक तरफ के और 36 फंदे दूसरी तरफ के तो यह हमने 36 फंदे 36 फंदे अपने फ्रंट पार्ट में डाल लिए हैं तो अब हम इसको बुनना शुरू करेंगे पहली स्लाई जो है उल्टी बुनते हुए इसमें जो मैंने गाटा स्टिच रोज बुनी है वह सारी उल्टा-उल्टा उल्टी स्लाईय बुनते हुए ही बुनना है अब यह पहली स्लाई डालके मैं बुनाई के सीधी तरफ आउंगे क्योंकि फंदे डालने के बाद मुझे जो है पहली स्लाई उल्टी तरफ से मैं डालती हूँ तो यहां पे मैं एक स्लाई बुनने के बाद अपनी बुनाई के सीधी तरफ आउंगे यहां पे हमने इसके एक तरफ जो है केबल बनानी है जो पोर्शर मैंने एक बना रखा है उसमें जो केबल है वो इस तरफ है तो अगर इसको मैं इसके साथ रखती हूँ तो केबल जो है मुझे यहां से मेरी पहली स्लाई शुरू होती है बुनाई सीधी तरफ से यहां से शुरू होती है तो पहली केबल जो हमने डाली सीधी तरफ जो है स्टार्टिंग में डाली है तो दूसरे पोर्शन में जब हमने केबल डालनी है तो एंड की तरफ डालनी है तो यहां पे जिस तर बिच्ट नहीं करना है उस तरफ पर इस तरफ हमने पहला फंदा जो है उसको three व journée तो यहां पर इसकी जो दूसरा portion में इसका बुनूंगी, इस तरफ इसकी केबल आएगी, केबल के लिए हम यहाँ पे आठ फंदे रखेंगे, बाकी के फंदे पहला फंदा बिना बुने उतारेंगे, बाकी के फंदे हमने उल्टे बुने हैं, पहला फंदा बिना बुने उतारा, जहां तक ह तो आठ और तीन, ग्यारा फंदों से पहले तक हमने सारे फंदे उल्टे बुनने हैं, पहला फंदा बिन बुने उतारा, बाकी के फंदे हम उल्टे बुनेंगे, यहां, लास्ट जहां तक हमारे पास ग्यारा फंदे रह जाएंगे, अब यहां पर यह हमारे पास ग्यारा फंदे बचते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, ग्यारा फंदों में से जो पहला फंदा है, उसको हमने उल्टा ही बुनना है, छे फंदे यहां से हम सीधे बुनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, और यह छे, छे फंदे बुनने के बाद यह बाकी के जो चार फंदे हैं, इनको हमने उल्टा बुनना है इसमें सिक पहला फंदा पट्टी का जो है केबल का है बाकी के तीन फंदे पट्टी है तो यह हमने चार फंदे उल्टे बुने अब जब हमने इसको उल्टी तरफ से बुनना है केबल हमारी यहां है तो यह वाला हिस्सा हमने जो है इसको स्टिचिंग में नहीं लेके आना है तो पहला फंदा यहां पे हमने बुनना है तीन फंदे पहले बुनेंगे पट्टी के उल्टे एक दो और यह तीन यहां पे यह आठ फंदे जो है हमारे वो केबल के हैं उसमें से पहले फंदे को हमने सीधा बुनना है उल्टी तरफ से छे फंदे उल्टे बुनेंगे एक दो तीन चार पांच और यह छे उसके बाद एक फंदा फिर सीधा यह जो आठ फंदे केबल के हैं उसमें से साइडों के दोनों फंदे हमने सीधे बुनने हैं बीच वाले फंदे छे जो है वो हमने उल्टे बुनने हैं उनको अपनी तरफ करके बाकी के फंदे जो है वो सिंपली उल्टे बुनेंगे अगर आप सीधे बुन रहे हो तो आप सीधे बुनिए उल्टे बुन रहे हो तो उनको उल्टा बुन दूसरी स्लाइब बिल्कुल पहली स्लाइब की तरह ही पहला फंदा बिना बुने उतारा बाकी के फंदे यहां पे हम लास्ट जहां तक हमारे 11 फंदे रह जाएंगे वहां तक ये फंदे उल्टे बुने जाएंगे अब यहां पे केबल के ये 6 फंदे सीधे बुने जाएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 मतलब 2 स्लाइब में हमने सीधी 2 सीधी स्लाइब जो पहली होंगी उसमें हमने ये 6 फंदे सीधे बुने हैं बाकि सारे फंदे हमारे उल्टे बुने जाएंगे और ये 4 फंदे ये भी उल्टे उल्टी तरफ से पहले 3 फंदे जो है वो हमने उल्टे बुनने हैं पहला फंदा भी बुनना है इस तरफ हमने 1, 2, और ये 3 तीन फंदे उल्टे बुनने के बाद एक फंदा सीधा और इसे हमने एंड तक सीधा ही बुनना है छे फंदे उल्टे ये केबल वाले हैं इन छे फंदों की केबल बनेगी एक फंदा सीधा अब यहाँ पे हमें यह साफ दिखने लग गया कि यह फंदा और यह फंदा सीधा बुना जाएगा और बीच के छे फंदे उल्टे बुने जाएगे बाकी के सारे फंदे हमने उल्टे बुने हैं कि हर उल्टी स्लाई में हमने इसी तरह से बुनना है जब तक हमारे प criar 36 गार्टेश दीच रोज नहीं Ben जाती तो हिसा के गार्ट़ तिच रोस उतारेंगे outside all the batteries here we have two Todos major fert izah pick up तो पहला वंदा उतारेंगे बाकि जहां तक हमारे गेबल के दो पीछे ने उल्टंब dai है Smake अब आगे हमारे पास यह पास यह चेबल के फंदों पर हम पहँच गए हैं तो इसमें से यह उतारके इन फंदों को पीछे कर लेंगे और ये फंदे हमारे आगे आ जाएंगे और ये फंदे हमारे अब हमने इनको सीधे बुना है तीन चार पांच और ये छे चार फंदे उल्टे उल्टी तरफ से तीन फंदे उल्टे इस तरफ से हम पहला फंदा भी बुन रहे हैं तो तीन फंदे उल्टे एक फंदा सीधा शे फंदे उल्टे पांच और ये छे एक फंदा सीधा बाकी के फंदे उल्टे उल्टे बुने जाएं तो इस तरह से हम ये फंदे उल्टे बुनना है से जब हमने भूना है तो च च वह उसकी दोनों तरफ का केबल पाटर्न बुनते हुए, हम यहां से इसकी जो है, 36 गाटर स्टिच रोज कम्लीट करेंगे, अभी हमने अपनी 36 गाटर स्टिच रोज जो है, वो कम्लीट कर ली है, अब यहां पर हम एक तरफ कंधे की शेप के फंदे घटाएंगे, और दूसरी तरफ गले की शेप के फं घाट आने हैं तो यहां से उपर हम इसकी सिलाई नहीं करेंगे तौं हमने सारे फंदे भुन्ने कोई बीना बुने नहीं उतारो नहीं तर ना तो यहां पर कि चार फंदे पहले हम इल्टे भुनेंगे एक उत्तला दो तीन और ये चार चार फंदे बुनने के बाद यहां से दो फंदे इकठे बुनेंगे बीच वाले फंदे वैसे ही जिस तरह से हम इनको बुनते आ रहे हैं जहां तक केबल के फंदे हमारे स्टार्ट होते हैं जो केबल वाले फंदे हैं वहां तक हमने इनको बिल्कुल प्लेन ही बुनना है जिस तरह से हम इसको बुनते आ रहे हैं कि सारे फंदे सीधे बुंद रहे हैं तो सीधे उल्ठे भुन रहे है तो उल्टे कि अब यहां पर यह आठ फंद हमारी केबल के हैं 8 फंदों से पहले 2 फंद इकाठे बुनेंगे कि इस तरह से क構चा एक फंद बूटा इसके साथ छे फंदे सीधे, दो, तीन, चार, पांच, और छे, साइड में चार फंदे उल्टे है, उल्टी स्लाई में भी हमने सारे फंदे बुनने हैं, कोई भी फंदा बिना बुनने नहीं उतारना, इसमें वैसे ही जिन फंदों को हम सीधा बुनते आ रहे हैं, उनको हमने सीधा ही बुनना है, एक फंदा सीधा, छे फंदे उल्टे, ये एक फंदा सीधा, और बाकी के फंदे हमारे उल्टे, उल्टी तरफ से जो ये लास्ट वाले चार फंदे रह जाएंगे, इनमें से पहला फंदा हमने एक स्टेप नीचे से इसको सीधा बुनना है, और इसे हमने एंड तक बुनना है, जिस तरह हमने जो हमारे बैक साइड थी, बैक साइड में उल्टी तरफ से एक फंदा सीधा अब यहां पर दूसरी बार फिर चार फंदे उल्टे चार फंदे उल्टे बुने के बार दो का एक दो फंदे इकठे बुनेंगे और इस तरह से हमने नौ फंदे घटाने हैं यह मैंने दूसरा फंदा घटाया है नौ फंदे ही इस तरफ घटाएंगे और नौ ही फंदे हमने इस तरफ घटाने हैं यह आगे हम केबल वाले फंदों से पहले यहाँ पे दो फंदे एक अठे बुनेंगे एक फंदा उल्टा छे फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच और यह छे एक बाकी के यह चार फंदे उल्टे तो यह हमने दो फंदे घटा लिये हैं साथ फंदे हम और घटाएंगे नौ फंदे इस तरफ घटाएंगे और नौ ही फंदे इस तरफ घटाएंगे उल्टी स्लाई में यहाँ पे जिस तरह से हम नीचे से इसको बुनते आ रहे हैं और इस तरफ तीन फंदों से पहले एक फंदा सीधा वो भी एक स्टेप नीचे से जिस तरह से हमने अपने पिछले हिस्से में बनाया था तो अभी मैं यह दो फंदे घटा चुकी हूँ 7 फंदे और घटाऊंगी और 9 फंदे जो है 9 फंदे इस तरफ से और 9 फंदे इस तरफ से दोनों तरफ से घटाऊंगी टोटल 18 फंदे हम अपना जो फ्रंट पार्ट बना रहे थे उसमें हमने 9 फंदे इस तरफ घटाए हैं कंधे की तरफ कंधे की शेप देने के लिए और 9 फंदे हमने गले की तरफ घटाए हैं यहां से अगर हम यहां काउंट करेंगे तो यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, और यह 9 9 फंदे हमने अपने कंधे की तरफ घटा लिए और 9 फंदे हमने अपने गले की तरफ घटाए हैं अब यहां से हम उपर 10 गाटा स्टीच रोज बुनेंगे जिस तरह हमने पिछले हिसे में बुनी थी क्योंकि जो हमारा फ्रंट पार्ट है दोनों ही उसकी हमें लेंद हमारा जो बैक पार्ट है पिछला हिस्सा है उसके इकलेंट चाहिए तो यहां जब हमने 9 फंदे दोनों तरफ घटाए हैं तो हमारे पास 18 फंदे कम हो गए हमारे पास टोटल फंदे थे 36 उसमें से हमने 18 स्टीच अठारा फंदे घटा दिये है अब हमारे पास यहां 18 फंदे बचे है 18 स्टीच हैं हमारे पास अभी हमारी स्लाइप है तो हमने दस गाटा स्टीच रोज बुननी है वो इनी के साथ बुननी है इसमें यह जो केवल है यह ऐसे ही चलेगी यह फंदे इस तरफ जो है सीधी तरफ हम कोई फंदा नहीं घटाएंगे अब उल्टी तरफ यह जो एक फंदा हम सीधा बुनते आ रहे हैं इसको हमने एक लाइ बुननी है और इसमें हमने सारे ही फंदे बुनने हैं कोई भी फंदा हमने बिन बुने नहीं उतारना तो अभी मैं यहां पे अपनी दस गाटा स्टीच रोज जो है वो पूरी करूंगी दस लाइग आटा स्टीच रोज बुनने के बाद हमारा जो यह फ्रन पार्ट ह इसकी लेंद जो हमारा बैक पार्ट है उसके एकुलेंट हो गई मतलब की अगला और पिछला हिस्सा जो है इनकी लेंद बराबर हो गई इसी तरह से जिस तरह से हमने एक हिस्सा बनाया है उसी तरह से हमने इसका दूसरा हिस्सा भी बनाया है अब हमने फ्रन के हमारे दोनों पार्ट कंप्लीट है, बैक पार्ट कंप्लीट है, अब हम इनको आपस में जोड़ेंगे, यहां कंधों से, तो उसके लिए जो यह हिस्सा है, इसे हमने अंदर की तरफ रखना है, जोड़ते हुए, और यह जो है, इसमें भी हमने ध्यान रखना है, कि यह वाला हिस्सा है, आपस में इनको जितने 18 फंदे यह हैं, 18 ही फंदे दूसरे हिस्से के हैं, तो दोनों तरफ इस तरफ भी 18 फंदे हम आपस में जोड़ेंगे, इस तरफ भी 18 फंदे जोड़ेंगे, बीच वाले फंदे जो है, उनको हमने simply bind off करना है, बंद करना है, तो यहां से हम इसको आप आपस में जोड़ते हैं, तब यहां यह जो इसका सीधा हिस्सा है, दोनों आगे का हिस्सा भी और पिछला हिस्सा भी उनके सीधे हिस्से अंदर की तरफ है, और जो उल्टे हिस्से हैं, वो बाहर की तरफ है, यहां से हम इसको आपस में जोड़ेंगे, 18-18 फंदे हमने दोनों तरफ के जोडने हैं क्योंकि हमारे पास जो है फ्रंट के दोनों हिस्से हैं उनमें 18-18 फंदे हैं इसमें हम दोनों तरफ 18-18 फंदे जोड़ेंगे और पिछले हमारे फंदे जो हैं बचे हुए जितने भी थे उसमें से 36 फंदे हमारे घड़ जाएंगे दोनों तरफ जोड़ने के बाद और बाकी के जो फंदे हैं अभी हम काउंट करते हैं कितने बचे हैं वो फंदे हम बाइंड आफ करेंगे इस तरह से और यह हमने जो है एक आगे का हिस्सा जो है पिछली एक साइट के साथ हमने यह जोड़ दिया अब यहां पर हमने पीछे 18 फंदे छोड़ने हैं 18 स्टिचेज क्योंकि दूसरा हिस्सा जो हमने जोड़ना है उसके 18 फंदे हैं यह हुए 18 फंदे बीच में बचेंगे हमारे पास बीच में हमारे पास बचेंगे 11 फंदे तो 11 फंदे जो है हमने यहां पर बाइंड आफ करने हैं दोनों तरफ के 18 18 फंदे हैं 11 बाइंड आफ करने हैं 12 फंदा जो बाइंड आफ होगा वह हमारा जब हम 18 में से जब जोइन करेंगे दो फंदे कठे तो उनके साथ होगा तो उस हिसाब से बीच में हमारे पास 12 फंदे हैं जो हमने बाइंड आफ करने हैं यह बारवा फंदा है 11 फंदे हमने बाइंड आफ कर दी है यह बारवा फंदा है इसे हम जब दूसरा हिसा साथ में यहां पर जोड़ेंगे तो इस फंदे के साथ यहां से फंदे हम बंद करने शुरू करेंगे यहां पर अब यह जो है दूसरी साइड भी हमने आपस में इसको जोड़ेंगे जोड़ते हुए उल्टा और सीधा के ध्यान रखेंगे जो हमारा सीधा हिस्सा होता है उसे हम अंदर की तरफ रखते हैं इसको जोड़ते हुए कंधे जब भी आपस में जोड़ने है तो यह हमारा दूसरा कंधा जो है वो भी हमने आपस में इसको जोड़ दिया है तो हमने अगले और पिछले हिस्से जो है आपस में जोड़ दिया है जितनी भी एक्स्ट्रा वूल होगी उसे हम अपनी जो है सिलने वाली सुई है उसे अंदर टक कर देंगे इसे थोड़ा लंबा रखेंगे ताकि हमें टक कर में इजी रहें अब हम यहां से इसकी सिलाई करेंगे और कंधे की इस तरफ से दोनों तरफ से इसकी सिलाई करेंगे यह जो कंधों की एक्स्ट्रा वूल है उसे हम आप चाहो तो क्रोश्य से भी इसको जो है टक कर सकते हो पैस को सुई से ही टक कर दूंगे अंदर जितने भी एक्स्ट्रा वूल कहीं से भी मुझे नजर आ रही है उसे इसी तरह यहां पर है यह एक्स्ट्रा वूल इसे हम यहां इसके अंदर ही टक कर देंगे तो हूं और कहीं कि यहीए मैंने थोड़े सी कम ली धांटू को थोड़े सी ज्यादा हो यहां नई निकलती इस्ट्रा सवई Size यह हमने कंधों की जो एक्स्ट्रा गूल थी उसे भी हमने सी जो एंदर के टक कर दि градॉट है अब यहां पर हम ये ऐप घिजते हो आधे में और पर दालती है और वहमने इसुसा अधे इसे ही अपनी सीलानी लिएक्सेल नगा लेते हैं यहां से शुरू करते हुए इसको हमें जहां तक फंदे हमने बिना बुने उतारे थे वहां तक हम इसकी सिलाई करेंगे आज भी आज़िए आज प्रफ इसकी सिलाई करेंगे एक चैन एक तरफ से आज दूसरी चैन दूसरी तरफ से लेते हुए इसकी हम सिलाई करेंगे यह थोड़ा सा जो है हिस्सा में यह डबल बूल जो है मैंने अपनी सुई में डाल रखिया उससे करूँगे अब यहां से इसको यहां से इसकी हम जो है जहां तक हमने इसको एक फंदा बिना बूने उतारा था कंधे की लंबाई जहां से शुरू होगी वहां तक हम इसकी सिलाई करेंगे जिस तरह से एक तरफ की सिलाई करेंगे उसी तरह से दूसरी तरफ की भी सिलाई करेंगे तो अब यह हमने दोनों तरफ की जो साइडें थी वह आपस में जोड़ ली हैं जोएन कर ली हैं इनको स्टिचिंग से यह जो वूल है अंदर टक करूंगी मैं थोड़ा एक्स्ट्रा ही नीचे करके थोड़ा टक करूंगी ताकि यह जो है मजबूती से रहे यह हमने इसकी सिलाई कम्प्लीट कर ली अब यहां पे हम इसमें जो हमारे यहां पे जहां से हमने इसकी गले की शेप के लिए फंदे घटा ने शुरू किये थे यहां पे हम आई कोड लगाएंगे तो यह आई कोड मैंने बना के रखी हैं दो आई कोड्स हैं सेम लेंद में हैं तो अब यहां यहां से फंदेग घटाने शुरू किये थे वहां पे हम अपनी यह आई-cord अटाच करें गे आप चाहो तो अपने हिसाब से रिबन भी लगा सकते हो डोरी भी लगा सकते हो जो आपको पसंद हो मैंने यहां पे आई-cord लगाई है कि यहां से यहां पर यहां से हमारी गले की जो है गले की शेप देने के लिए यहां से हमने फंदेग हटाने शुरू किये थे और जहां से फंदेग हटाने शुरू किये थे वहां से हम अपनी यह जो आइकॉर्ड है वह अटैच करेंगे यह यहां पर दोनों तरफ की जो है हम अपने आई काल अटाश करेंगे हैं इस तरह से जिस तरह हम एक तरफ करेंगे अटाश को उसी तरह से हमने दूसरी तरफ अटाश कर रहा है करेंगे अटाश कर रहा है झाल झाल यह जो आई कॉर्ट मैंने बनाई है यह चार फंदों की आई कॉर्ट है आप चाहो जो मेरी वूल है यह नॉर्मल से थोड़ी सी थिक है तो इसलिए मैंने चार फंदों की बनाई है आप चाहो तो पांच की भी बना सकते हो छे की भी बना सकते हो यहां से इसको थोड़ा सामें अंदर करके उसके बाद ही इसकी जो बूल है उसकी कटिंग करेंगे जिस तरह से इसको जोड़ा है उसी तरह से हम इस तरफ भी जोड़ेंगे अभी तो हमने दोनों जो है आई कार्ड़ अटेश कर दी है आप यह डोरी अपनी मर्जी से अपने हिसाब से भी बना सकते हो तो इसी के साथ हमारी यह जैकर जो है वो कंप्लीट होती है इसमें अगर हम बात करें बैक साइड की बैक साइड हमने स्टार्ट की 64 स्टीचे के साथ 64 फंदों के साथ उसके बाद इसकी जो नीचे की लेंग थी वो हमने बुनी उसके लिए 36 गाटा स्टीच रोज सेवन्टी टू सिंपल रोज दोनों तरफ से 36 राइट साइड से सीधी तरफ से 36 लेफ जो है लेफ साइड से मतलब की सीधी और उल्टी दोनों तरफ से 36 रोज हमने बुनी टोटल बहत्तर रोज सेवन्टी टू रोज बुनने के बाद हमारे पास 36 गाटा स्टीच रोज आई 36 रोज उसके बाद हमने नौ नौ फंदए दोनों तरफ गट आई खंदे के लिए यहां पर यह पक्टी है पक्टी के हमारे पास तीन फंदे थे और उसको 9-9 फंदे घट आने के बाद 10-10 गाटा स्टीच रोज हमने उपर बनाई 9 फंदे घट आने के बाद तो टोटल यह हमारी जो बैक साइड की लेंग थी 55 गाटा स्टीच रोज अगर हम फ्रेंट की बात करें तो फ्रेंट में हमने दोनों तरफ जो है एक तरफ भी और दूसी त लेट साइड अर था टीसिक्स राइट साइज 36 लेट ऊंदे हमने दोनों तर रखेन इसकी जो पट्टी वाली साइड है अंधर की वहां पे हमस्क्ति के साथ ये केबल बनाई है केबल बिलकुल n अ और इसकी लेंध बिलकुल बैक साइड की तरह हीए जतने बैक साइड की ल स्टिचेस दस गाटर सिच जो है रोज उसके बाद हमने बुनी है साइडों पे तीन तीन फंदे ही है पट्टी के और अंदर की तरफ अगर बात करें तो यह जो एक फंदा है उल्टी तरफ हमने उसको एक स्टप नीचे से बनाया है ताकि हमारे पास फ्रंट में यह आइकट अगर आप चाहो तो आप आइकट की बजाए जो आपको पसंद हो उससाब से अपने लिए बना सकते हो जो डूरी आपको चाहिए यह आइकोड जितनी लेंद आपको चाहिए उससे थोड़ी छोटी बनाए क्यूंकि यह जब इसको बार बार खोले बंद करने के लि झाल झाल